Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 7th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 7 January 2023 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है, डेनमार्क को काफ़ी न्यूज़ में है, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2020 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, इंडिया के अंदर जो डेजर्ट नेशनल पार्क है इसके रेफरेंस में आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये नेशनल पार्क दो डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर फैला हुआ है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है इस पार्क के अंदर में कोई भी ह्यूमन हैबिटेशन नहीं देखने को मिलेगा। तीसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ये जो पार्क है ये कहीं ना कहीं एक one of the natural habitat है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बर्ड का। तो बताओ यहाँ पर इन तीनों स्टेटमेंट्स में कौन सा स्टेटमेंट सही है। नीचे आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं, option A one and two only, option B two and three only, option C one and three only, या फिर ऑप्शन डी तीनों के तीनों सही हैं। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर के डिस्कशन को हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो थंबनेल में जो आर्टिकल मेंशन है वो बात करता है सेम सेक्स मैरिज के बारे में। देखो कल ना पूरे दिन भर यहाँ पर इस टॉपिक के बारे में चर्चा की गई है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर आने वाले समय में एक बहुत बड़ा फैसला आने वाला है सेम सेक्स मैरिज का। तो क्या चर्चा की जा रही है, कल से अलग अलग आर्टिकल्स इसको लेकर पब्लिश हो रहे हैं, वो सारी बातें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात आप देखोगे जो हमारे देश भर में अलग अलग स्टेट के अंदर हाई कोर्ट्स हैं, जैसे दिल्ली हाई कोर्ट आपको देखने को मिलेगा, Kerala high court, Gujarat high court, basically इन तीन हाई कोर्ट्स के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है। तो इन तीन हाई कोर्ट्स में पिछले कुछ समय से लगातार बहुत सारी पिटीशंस डाली गई हैं, यानी याचिकाएं यहाँ पर डाली गई हैं। उस पिटीशन के अंदर क्या मांग की गई है लोगों की, मांग यह है कि जो सेम सेक्स मैरिज है, यानी कि अगर हम हिंदी में बोले तो समलैंगिक विवाह है, इसको बेसिकली कानूनी मान्यता देनी चाहिए। ये मांग की गई है इन पिटीशंस के अंदर। और ये पिटीशंस कहाँ पर डाली गई हैं, Delhi high court, Kerala high court और साथ ही साथ में गुजरात हाई कोर्ट के अंदर में।
और लंबे समय से ये जो पिटीशंस है ये सारी की सारी पेंडिंग पड़ी हुई हैं, यानी कि इनके ऊपर सुनवाई की ही नहीं है इन कोर्ट ने। तो हुआ क्या, कल के दिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि जितनी भी पिटीशंस इन हाई कोर्ट्स के अंदर पेंडिंग पड़ी हुई हैं उन सारी की सारी पिटीशंस को सुप्रीम कोर्ट ने अपने पास में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट उन पिटीशंस की सुनवाई करेगा। साथ ही साथ में उन पिटीशंस को अपने पास में ट्रांसफ़र करते हुए हमारी केंद्र सरकार से बोला है कि आप भी यहाँ पर इस पर्टिकुलर मैटर पर अपना रिस्पांस दो। लगभग 15 फरवरी तक यहाँ पर केंद्र सरकार से भी रिस्पांस मांगा है। साथ ही साथ में मेंशन किया गया है कि देखो कोर्ट का यानी कि सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा फैसला आने वाला है लगभग 13 मार्च के आसपास इस सेम सेक्स मैरिज को लेकर। इसी वजह से कई सारे आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे कि क्या भारत में समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता मिलेगी, इसका आने वाले समय पर एक बहुत बड़ा वर्डिक्ट निकल कर आएगा, ठीक है ना। तो I hope आपको यहाँ पर इस आर्टिकल के रिगार्डिंग एक क्लैरिटी मिल चुकी है। अब आप देखोगे वैसे तो कई सारे देशों ने अपने यहाँ पर इस सेम सेक्स मैरिज को एक कानूनी मान्यता दे रखी है। ऐसे कितने देश हैं तो दुनिया भर में आपको ऐसे थर्टी थ्री तैंतीस देश देखने को मिलेंगे जिन्होंने अपने यहाँ पर इस समलैंगिक विवाह को एक तरीके से कानूनी मान्यता दे रखी है। ऐसे 33 कंट्रीज़ हैं। इनमें से पहला देश कौन सा था? तो पहला देश था नीदरलैंड। नीदरलैंड ने साल 2001 में सबसे पहले समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला देश जो है अपने आप को बनाया था। ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो बेसिकली अब देखेंगे आने वाले समय पर क्या होगा। इंडिया के अंदर भी पहले आप देखोगे पिछले कुछ समय के अंदर धीरे धीरे इस पर्टिकुलर मामले के ऊपर कई सारे डिसीजंस आए। जैसे कि आपको पता होगा जो सेक्शन 377 है ना, इसको यहाँ पर हटा दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, उसको स्ट्रक डाउन कर दिया है। तो ऐसे यहाँ पर धीरे धीरे डेवलपमेंट्स होते हुए नजर आए हैं। तो अभी यहाँ पर वैसे इंडिया के अंदर कानूनी मान्यता नहीं मिली है, तो आने वाले समय पर मिलेगी या नहीं मिलेगी उसका डिसीजन सुप्रीम कोर्ट के पास में देखने को मिलेगा, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अच्छा, कोर्ट्स के अंदर जितनी भी पिटीशन डाली गई है इनमें से एक पिटीशन मतलब कि आप कह सकते हो एक कॉमन पिटीशन देखने को मिलेगी। मतलब काफ़ी सारे लोगों ने एक कॉमन सी मांग की है। वो कॉमन सी मांग क्या की है कि सेम सेक्स मैरिज को स्पेशल मैरिज एक्ट ऑफ 1954 के अंदर कवर कर दिया जाए। यानी स्पेशल मैरिज एक्ट जो है हमारे पास में उन्नीस सौ चौवन का, उसके अंदर सेम सेक्स मैरिज को लेकर आ जाए और इसी के तहत यहाँ पर इसको एक कानूनी मान्यता दे दी जाए। ये मांग यहाँ पर ज़्यादातर की गई है, ऐसा भी आर्टिकल में देखने को मिलेगा। तो इसके बेसिस पर स्पेशल मैरिज एक्ट क्या है, मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू देता हूँ, वहीं पर काम खत्म हो जाएगा। स्पेशल मैरिज एक्ट बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो जो भी स्पेशल शादियाँ होती हैं ना, उसको यहाँ पर एक कानूनी मान्यता देने का काम करता है। अब स्पेशल मैरिज कौन सी हो गई, यानी कि देखो कोई इंटर रिलीजियस मैरिज हो गई है या इंटर कास्ट मैरिज हो गई है, है ना। यानी एक पर्टिकुलर कास्ट अगर कोई दूसरे कास्ट में यहाँ पर शादी कर रहा है तो वो वाली यहाँ पर मैरिज हो गई, या एक पर्टिकुलर रिलीजन कोई दूसरे रिलीजन में यहाँ पर शादी कर रहा है तो उन सारी रिलीजन्स को यहाँ पे, उन सारी मैरिजेस को बेसिकली इस स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के अंदर में कवर किया गया है। ये बात ध्यान में रखना। तो इसी वजह से बोला जा रहा है कि सेम सेक्स मैरिज को भी इसी पर्टिकुलर एक्ट के अंदर कवर करके आप कानूनी मान्यता दे सकते हो। ये बात पिटिशंस के अंदर, सारी पिटिशंस के अंदर एक कॉमन सी चीज़ ये नज़र आई है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं।
इसके बराबर में आपको यहाँ पर ये वाला आर्टिकल देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल आने वाले समय पर भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है। आज से कुछ दिन पहले भी यहाँ पर इसके बारे में हमने चर्चा की थी। देखो यहाँ पे जो रेफ्यूजीज़ हैं, रेफ्यूजीज़ कौन होते हैं? जो कि यहाँ पर एक देश से दूसरे देश में यहाँ पर जा रहे हैं, यानी शरण लेने के लिए जा रहे हैं, उनको हम लोग शरणार्थी भी बोलते हैं। उनके देश में कई सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं तो इसकी वजह से यहाँ पर वो दूसरे देश के अंदर यहाँ पर जाने लगते हैं। ये बेसिकली रेफ्यूजीज़ आपको कंट्री के अंदर भी देखने को मिल जाते हैं। मतलब कि इन रेफ्यूजी को बेसिकली एक देश के अंदर ज़बरदस्ती यहाँ पे इनके ऊपर अगर अत्याचार हो रहा है, कोई डिस्प्यूट हो गया है, तो ज़बरदस्ती इनको बेसिकली यहाँ पर कंट्री छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया जाता है। तो वो देश छोड़कर यहाँ पर दूसरे देश में जाते हैं शरण लेने के लिए, या कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया या कोई और प्रॉब्लम आ गई तो उसकी वजह से यहाँ पर वो अपना घर छोड़कर दूसरे देश में जा रहे हैं शरण लेने के लिए। इनको हम लोग रेफ्यूजी बोलते हैं। तो हुआ क्या कि कुकी चिन, ध्यान रखना कुकी चिन, ये बेसिकली यहाँ पर एक प्रकार की रेफ्यूजीज़ आपको देखने को मिलेंगी जो कि पिक्चर में नजर आ रही हैं। ये बांग्लादेश का बॉर्डर क्रॉस करके इंडिया के मिजोरम वाले राज्य के अंदर एंटर कर चुके हैं। तो लगभग यहाँ पर कुछ डेढ़ सौ के आसपास यहाँ पर जो रेफ्यूजीज़ हैं वो यहाँ पर इस बॉर्डर से मिजोरम के अंदर एंटर किए। अब जब मिजोरम के अंदर एंटर किए हैं तो आप देख पाओगे जो हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, क्योंकि वहाँ पे बॉर्डर पर आपको पता है हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स तैनात रहती है, तो उन्होंने यहाँ पर बेसिकली इनको स्नैक्स वगैरह थोड़े बहुत ऑफर किया, उसके बारे में चर्चा की जा रही है। लेकिन ये आने वाले समय पर एक प्रॉब्लम बन सकती है। जैसे मैंने बताया कि मिजोरम के अंदर ये एंटर कर रहे हैं तो मिजोरम के अंदर थोड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, इनको सेटल डाउन करना, ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर इंडिया के पास में देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो ये बोला गया। और इससे पहले भी यहाँ पर जो ये कुकी चिन कम्युनिटी है, ये पहले भी कई सारे जो रेफ्यूजीज़ हैं बेसिकली पहले भी भारत के अंदर आ चुके हैं, ये बात यहाँ पर मेंशन की जा रही है। इनफैक्ट यहाँ पर जो मिजोरम की साइड से राज्यसभा के मेंबर हैं, इनका कहना यह है कि देखो इनको हमें अलाउ कर देना चाहिए। बेसिकली यहाँ पर ये एथनिक मिजो हैं, बेसिकली कहीं ना कहीं मिजो के अंदर जो कल्चर है उनके साथ में आपको लिंक देखने को मिलेगा इनका। और ये बेसिकली बांग्लादेश से इंडिया में एंटर किए हैं तो हमें यहाँ पर इनको, इनके लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। अगर हम इनको अलाउ नहीं करते इंडिया के अंदर तो कहीं ना कहीं इनके प्रति भेदभाव हो जाएगा। भेदभाव किस प्रकार से होगा? भेदभाव इसलिए होगा क्योंकि इससे पहले ऐसे कई और कम्युनिटीज़ आई हैं जिनको हम लोगों ने यहाँ पर शरण दी है। 1970 में आप देखोगे तो थाउजेंड ऑफ डिस्प्लेस जो चकमा कम्युनिटी है ना, जो ये बेसिकली ज़्यादातर बुद्धिस्ट कम्युनिटीज़ आपको देखने को मिलेंगी, ये चकमा कम्युनिटी भी यहाँ पर बांग्लादेश से आई थी। इनको हमने यहाँ पर इंडिया के अंदर एंटर करवाया, इनको सेटल किया मिजोरम अरुणाचल प्रदेश के अंदर में। तो इनके लिए भी यहाँ पर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ये बात यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो मिजोरम की साइड से राज्यसभा के मेंबर हैं वो ये बात अब बोलते हैं। ठीक है, आने वाले समय पर देखेंगे किस प्रकार से यहाँ पर इनको सेटल किया जाएगा, बट अभी के लिए इतनी इन्फॉर्मेशन इस छोटे से आर्टिकल में दी गई है। लेकिन क्या ये आर्टिकल की इन्फॉर्मेशन इनफ रहेगी एग्जामिनेशन के लिए? तो ऐसा नहीं है, आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड डेटा पढ़ना होगा, थोड़ा स्टैटिक इन्फॉर्मेशन आपको कवर करनी होगी। जैसे मैंने आपको बताया कि इससे पहले भी कुकी चिन जो कम्युनिटी है ये लगातार यहाँ पे न्यूज़ में बनी हुई थी, क्योंकि इसको लेकर जो हमारी यूनियन होम मिनिस्ट्री है और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री है, इन्होंने यहाँ पर रिसेंटली डिस्कशन किया था।
बोला यह जा रहा है कि इससे पहले भी, ये तो मैंने आपको डेढ़ सौ रेफ्यूजीज़ के बारे में बताया, इससे पहले भी यहाँ पर लगभग दो सौ से ज़्यादा और भी लोग हैं जो कि कुकी चिन मिजो कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, बांग्लादेश से यहाँ पे बिलोंग करते हैं। बेसिकली ये सब यहाँ पर पहले भी मिजोरम के लांगतलाई डिस्ट्रिक्ट के अंदर में एंटर कर चुके हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की कम्युनिटी कई बार एंटर कर चुकी है, ऐसा बात यहाँ पर आप कह सकते हो आर्टिकल के अंदर मेंशन की गई है। अब इंडिया के अंदर रेफ्यूजीज़ का स्टेटस क्या है पहले हम इसको समझते हैं, यानी भारत के अंदर कौन-कौन से देश से जो रेफ्यूजीज़ हैं वो आ रहे हैं, शरण ले रहे हैं, उनकी कंडीशंस क्या हैं, थोड़ा बहुत इसके बारे में चर्चा करेंगे। हमारे पास में UNHCR का एक डेटा है, यानी कि United Nation Human Commissioner of Refugee, ठीक है ना, इसका हमारे पास में एक डेटा देखने को मिलेगा। इस डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो भारत के अंदर में आज के समय पर टोटल 2.44 लाख के आसपास रेफ्यूजीज़ देखने को मिलते हैं, लगभग 2,44,000 के आसपास शरणार्थी भारत के अंदर हैं, ठीक है, जिसमें से 2,03,235 के आसपास जो रेफ्यूजीज़ हैं ये श्रीलंका और तिब्बत से आए हुए हैं, और चालीस हज़ार आठ सौ उनचास के आसपास आप देखोगे आठ सौ उनसठ के आसपास जो रेफ्यूजीज़ हैं ये बेसिकली अलग अलग कंट्री से बिलोंग करते हैं, ठीक है ना। लेकिन ज़्यादातर जो रेफ्यूजीज़ भारत में वो श्रीलंका और तिब्बत से आए हुए देखने को मिल जाते हैं, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। बाकी कई सारे लोग तो काम करने आते हैं, कमाने आते हैं, वो आपको पता है, मैं रेफ्यूजीज़ की बात कर रहा हूँ अभी। अब उसके बाद में इंडिया के रिस्पॉन्स के बारे में बात करेंगे। देखो इंडिया ने क्या किया है ना, जितने भी रेफ्यूजीज़ आए हैं उनको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई है। हमने श्रीलंका के अंदर से जो भी रेफ्यूजीज़ हैं, तिब्बत से जो भी रेफ्यूजीज़ हैं, उनको यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई है। इवन यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो श्रीलंका वाले रेफ्यूजीज़ हैं ना, इनको आधार कार्ड, पैन कार्ड तक की जो फैसिलिटी है वो भी प्रोवाइड करवाई है। सरकारी स्कीम्स के फ़ायदे भी यहाँ पर इनको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। लेकिन कुछ रेफ्यूजीज़ जो कि अफगानिस्तान, म्यांमार से या बाकी और देशों से इंडिया के अंदर में एंटर की हैं, इनके पास में ज़्यादा प्रोटेक्शन नहीं है, इनको ज़्यादा सर्विसेज अभी यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करवा पाते हैं, सरकारी डॉक्यूमेंट्स भी इनके पास में नहीं देखने को मिलेंगे और बेसिकली यहाँ पर ये लोग बैंक अकाउंट्स भी ओपन नहीं कर सकते हैं, इनको सरकारी वेलफेयर स्कीम्स का कोई इतना बेनिफिट मिलता भी नहीं है, तो ये काफ़ी पीछे देखने को मिलेंगे, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जाता है इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। बाकी आप देखोगे इंडिया के अंदर में कोई भी कानून वगैरह ऐसा है नहीं रेफ्यूजीज़ को डील करने के लिए, तो ऐसा यहाँ पर मेंशन किया है। भारत के पास में कोई भी खुद की अपनी नेशनल पॉलिसी या कोई भी ऐसा कानून नहीं है रेफ्यूजीज़ को डील करने के लिए। हालांकि इंटरनेशनल लेवल पर यानी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर एक बॉडी बनाई जाती है, आपको पता होगा एक इंटरनेशनल लेवल पर कानून देखने को मिलेगा रेफ्यूजी के लिए, जो कि रेफ्यूजी के हकों के बारे में बात करता है। लेकिन ये ध्यान रखना है भारत उसका भी पार्ट नहीं है, भारत उसका सिग्नेटरी नहीं है। जो इंटरनेशनल लेवल पर एक बॉडी है, एक कानून है जो कि रेफ्यूजीज़ को सपोर्ट करता है, उनके हकों की बात करता है और यहाँ पर ये बोलता है कि अगर कोई रेफ्यूजी अपना देश छोड़कर किसी देश में एंटर किया है तो जिस देश में एंटर किया है उस देश को सपोर्ट करना चाहिए, उनको यहाँ पर सेटल करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो अपने देश में काफ़ी प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे थे। तो ये बेसिकली उनके हकों के बारे में बात करता है। लेकिन इंडिया हमेशा ये बोलता है कि हम लोग इसका हिस्सा ही नहीं है, हमने इसको इस कन्वेंशन को साइन ही नहीं किया है। जब हमने इसको साइन नहीं किया है तो इन रेफ्यूजीज़ के मामले में इंटरनेशनल लॉ हमारे लिए कुछ नहीं बोलेगा, हम अपने हिसाब से यहाँ पर डील कर लेंगे, ठीक है। तो इंडिया यहाँ पर अपने हिसाब से इस पर्टिकुलर मैटर को देखता है, ये बात भी आपने ध्यान में रखनी है।
बाकी एक चीज़ और है, अगर कोई भारत में एंटर करता है बिना किसी वीज़ा के तो वो इलीगल इमिग्रेंट्स ही कहलाएगा। बिना किसी वीज़ा के अगर ट्रैवल करता तो वो इलीगल इमिग्रेंट कहलाएगा, ये बात भी ध्यान में रखनी है। अच्छा, ये जो रेफ्यूजीज़ वगैरह हैं इनके पास में एक प्रोटेक्शन मिलती है, वो है राइट टू लाइफ की अंडर आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 के तहत जो राइट टू लाइफ है वो बेसिकली हम ध्यान में रखते हुए इन लोगों को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट प्रोवाइड करवा देते हैं। I hope आपको ये बात क्लियर हो गई है। तो ये जो सारा डेटा दिया है ये किसने दिया है? UNHCR ने, that is United Nation High Commissioner for Refugees, है ना। तो ये क्या है बॉडी, आओ इसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो ये यूनाइटेड नेशन रेफ्यूजी एजेंसी है। इसका काम है लोगों की जो खासकर रेफ्यूजीज़ हैं उनके जो फ्यूचर, उनका जो भविष्य है उसको थोड़ा सा संवार देना, क्योंकि अपने देश में प्रॉब्लम्स को फेस करके निकले हैं। तो बेसिकली यहाँ पर उनको, उनके फ्यूचर को थोड़ा सा बेहतर बनाना, उनको सपोर्ट करने का काम करती है ये बॉडी। इस बॉडी को क्रिएट किया गया था 1950 में, ताकि यहाँ पर जो यूरोपियंस थे, क्योंकि वो जो यूरोपियंस थे उन्होंने काफ़ी घर खो दिए थे अपने, है ना, तो उनको सपोर्ट करने के लिए बेसिकली इस बॉडी को बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखना, इसका हेडक्वार्टर बेसिकली जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर में है, ठीक है। ये कुछ यहाँ पर फैक्चुअल डेटा हो गया जहाँ से आपसे प्रीलिम्स में सवाल बन सकता है या मेंस में सवाल बन सकता है। ध्यान रखना भारत के पास में लॉज हैं या नहीं है, इंटरनेशनल लेवल पर जो कन्वेंशन है उसने भारत, भारत ने उसको साइन किया ही नहीं है। भारत के अंदर कितने रेफ्यूजीज़ हैं, किसको सपोर्ट मिल रहा है, किसको सपोर्ट नहीं मिल रहा है। I hope आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी जो है वो मिल चुकी है, ठीक है। और आर्टिकल में क्या कहा जा रहा है वो भी आप लोगों ने यहाँ पर समझ लिया है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला एक और छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा, इसमें ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, मैं आपको यहाँ पर डायरेक्टली समझा दूंगा। इस आर्टिकल को जीएस पेपर नंबर 3 इकोनॉमी से हम लोग लिंक कर पाएंगे। क्या कॉन्टेक्स्ट है इसके अंदर में? तो इंडिया की जो जीडीपी है ना वो साल 2022-23 के अंदर में 7% से ग्रो करेगी, ऐसा नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने बोला है। एनएसओ ने यहाँ पर यह बात बोली है कि भारत की जीडीपी साल 2022-23 में 7% से ग्रो करती हुई नजर आएगी। ये बेसिकली अगर हम बात करें 2022 के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम कर दिया गया है। 2022 में हमारी जीडीपी बेसिकली 8.7% से ग्रो कर रही थी, लेकिन अभी यहाँ पर बेसिकली इस ग्रोथ को थोड़ा सा कम कर दिया गया है, क्योंकि इस साल यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम्स आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएंगी, काफ़ी सारे इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स की वजह से भी, ठीक है ना, जिसका असर डायरेक्टली आपको इकोनॉमी के ऊपर देखने को मिलता है। बात क्लियर हो गई। इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है और ये डेटा हमेशा चेंज होता रहता है। एक अनुमान लगाया जा रहा है हाँ भाई इतनी परसेंट से ग्रो कर सकती है, होगा कुछ और तो यहाँ पर वो डेटा बदल जाएगा, ठीक है। तो ये हमेशा डेटा चेंज होता रहता है, आपने कभी भी इस डेटा को रटना नहीं है, ये हमेशा बदलते रहता है। करना क्या है फिर इस आर्टिकल से बस खाली एक छोटा सा कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है, जीडीपी। आखिरकार जीडीपी होती क्या है, भारत की जीडीपी ग्रो करेगी, जीडीपी है क्या? तो जीडीपी को समझने के लिए देखो एक बहुत सिंपल सा मैं फॉर्मूला आपको समझा रहा हूँ, उसको यहाँ पे ध्यान रखना है। जीडीपी मतलब क्या होता है, C plus I plus G plus X minus M.
C plus I plus G plus X minus M, यहाँ पर ये बेसिकली जीडीपी का फॉर्मूला होता है। अब इसका मतलब क्या है, सी मतलब होता है कंजम्पशन, आई से इन्वेस्टमेंट, जी से गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर सरकारी खर्चे, एक्स से एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, ये दोनों ही चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं, कितना एक्सपोर्ट किया कितना इंपोर्ट किया, इसके बीच का डिफरेंस आपको यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। तो जीडीपी यही कहलाती है। तो कहोगे अभी भी समझ में नहीं आया। अब इसको समझने के लिए हमारे देश में, ठीक है ना, सपोज यहाँ पर इंडिया का मैप है, हमारे देश में जितना भी कंजम्पशन हो रहा है, जितना इन्वेस्टमेंट हो रहा है, सरकार ने कितना खर्चा कर दिया है उसमें से, साथ ही साथ में कितना एक्सपोर्ट और कितना इंपोर्ट हुआ है उसके बीच का डिफरेंस, जब उन सब चीज़ों को हम कैलकुलेट कर लेते हैं तो वो हमारी जीडीपी बनाती है, ठीक है। बस ये यहाँ पर एक चीज़ छोटा सा फॉर्मूला होता है जीडीपी का। तो जीडीपी में consumption, investment, government expenditure, export, import सारी चीज़ें यहाँ पर काउंट की जाती हैं। अगर इन सब का जो भी डेटा निकल कर आएगा पूरे साल का, वो हम लोग यहाँ पे कहते हैं कि ये जो है हमारी इस साल की जीडीपी है, इतना हमारे देश में कंजम्पशन हुआ, इतना इन्वेस्टमेंट आया, इतना सरकार ने खर्चे किए, इतना एक्सपोर्ट हुआ, इतना इम्पोर्ट हुआ, ठीक है। ये कहलाता है जीडीपी ओवरऑल हमारी इकोनॉमी, ठीक है। बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है यार हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको यहाँ पर ये प्रोफाइल मिलेगा, यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। आज का यार सेशन थोड़ा सा लेट हो चुका है, मुझे मालूम है थोड़ा सा ज़्यादा ही लेट हो चुका है। वैसे तो आठ से साढ़े आठ, आठ चालीस बज जाते हैं, वैसे आज थोड़ा सा ज़्यादा लेट हो चुका है। मेरे थ्रोट में सुबह से काफ़ी दर्द हो रहा था। कल का वीडियो शाम का वो भी मैंने थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करके बनाया था, लेकिन वो वीडियो में कंटेंट ज़्यादा था तो इस वजह से वो वीडियो थोड़ा सा लंबा बन गया। तो मैं सोच रहा था चालीस मिनट का वीडियो बना, वो घंटा वीडियो पार हो गया, एक घंटे से पार हो गया था वो वीडियो सुबह वाला। तो इस वजह से यहाँ पर थ्रोट में थोड़ा ज़्यादा पेन हो रहा था, तो यहाँ पर थोड़ा मेडिसिन लेकर मैं बैठा हुआ था, फिर देखा थोड़ा सा यहाँ पर रिलीफ मिला है, तो उसके बाद यहाँ पर जो वीडियो है वो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कोई बात नहीं, आ, मैं कल से यहाँ पर वीडियो आपको टाइम पर अपलोड करके दे दिया करूँगा। काफ़ी सारे लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो उनको यहाँ पर टाइम से वीडियो मिल जाया करेगा। कल से मैं कोशिश करूंगा कि आठ बजे से पहले पहले आपको वीडियो जो है इस चैनल पर मिल जाए। The Hindu का वीडियो आपके हाथ में आ जाएगा आठ बजे से पहले पहले, ठीक है, तो मिल जाएगा कल से। नाउ अगले आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में कुछ नहीं है, ये है हमारे पास में एक पिक्चर। तो कहोगे इस पिक्चर में क्या चीज़ है पढ़ने के लिए, तो इस पिक्चर को नीचे से देखो क्या है यहाँ पर इन्फॉर्मेशन लिखी हुई। यहाँ पे बोला गया है कि जो ये ट्रेनर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, ये जो बुल्स हैं ना इनको तैयार कर रहे हैं, इन बैल को तैयार कर रहे हैं, ताकि जो ये बैल हैं ये रेसिंग के अंदर, ये रेस के अंदर पार्टिसिपेट करेंगी। अच्छा कहोगे रेस कहाँ पे होने वाली है, तो बेसिकली आपको पता होगा एक सेलिब्रेशन, एक बहुत बड़ा सेलिब्रेशन होने वाला है आने वाले समय में। पंद्रह जनवरी को संक्रांति सेलिब्रेशन, मकर संक्रांति के बारे में सबने सुना होगा। चौदह पंद्रह जनवरी, कभी चौदह जनवरी कभी पंद्रह जनवरी यहाँ पर देखने को मिलता है।
तो मकर संक्रांति के सेलिब्रेशंस की यहाँ पर तैयारी की जा रही है, इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो मकर संक्रांति आने वाले समय पर भी चर्चा में आएगा और अभी भी चर्चा में है, तो अभी से क्यों ना एक बार पढ़ लें, एक बार अभी पढ़ लेंगे, आने वाले समय पर 10-15 दिन बाद हमारा रिविजन हो जाएगा तो वो टॉपिक और पक्का हो जाएगा। तो मकर संक्रांति क्या है, कैसे सेलिब्रेशन किया जाता है, आओ मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। देखो मकर संक्रांति की जब हम लोग बात करते हैं ना, तो पूरे देश भर में अलग अलग स्टेट में ये फेस्टिवल मनाया जाता है अलग अलग नाम से। अब वो नाम क्या क्या होता है वो भी मैं आपको क्लियर करवाऊंगा। पहले हम समझते हैं मकर संक्रांति आखिरकार क्यों मनाया जाता है। मकर संक्रांति हमारे लिए ये डिनोट करता है कि जो सन है, जो हमारे सूर्यदेव हैं, वो बेसिकली धनु राशि से प्रवेश करते हैं किसके अंदर, मकर राशि के अंदर, ठीक है ना। धनु राशि से प्रवेश करते हैं मकर राशि में। आपने मकर राशि देखा होगा, सिंबल जो है आपने गोट का सिंबल देखा होगा, है ना। तो धनु राशि से मकर राशि में यहाँ पर प्रवेश करते हैं जो हमारे सन है। तो इसी वजह से यहाँ पर बेसिकली जो एंट्री होती है ना इस मकर के अंदर, कैप्रिकॉन के अंदर में, ये इसी यही चीज़ डिनोट करती है मकर संक्रांति को। यही चीज़ दर्शाती है कि हाँ भाई यहाँ पर ये मकर संक्रांति का टाइम पीरियड है, ठीक है ना। इस दिन से क्या होता है कि जो हमारी दिन होते हैं वो थोड़े लंबे होने स्टार्ट हो जाते हैं। दिन जो है अब क्या होंगे, जैसे कि जैसी मकर संक्रांति आएगी उसके बाद से दिन हमारे थोड़े से लंबे होने स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि इस समय जो सन है ना वो बेसिकली उत्तर साइड में जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। उत्तरायण हम इस वजह से यहाँ पर ये बोलते भी हैं, ठीक है ना। तो उत्तर साइड में यहाँ पर जाना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि सन का जो मूवमेंट है वो बेसिकली नॉर्थ साइड में जाना स्टार्ट हो जाएगा। अब नॉर्थ साइड में जाएगा तो वहाँ पर गर्मी पड़नी स्टार्ट होगी और बेसिकली दिन जो है वो लंबे पड़ने लंबे भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर बोली जाती है। अब उसके बाद में आप देखोगे ये जो उत्तरायण का ऑफिशियल सेलिब्रेशन है, बेसिकली हम इसको उत्तरायण के नाम से भी जानते हैं क्योंकि जो सन है वो बेसिकली उत्तर के साइड में, नॉर्थ की साइड में यहाँ पर मूव करने लगता है। बात क्लियर हो गई इस मकर संक्रांति के दिन के बाद में, ठीक है। बाकी आप देखोगे अलग अलग जो सरकारें हैं, जैसे गुजरात की सरकार है, ये बेसिकली एक इंटरनेशनल इवेंट को यहाँ पर लगातार मनाती हुई आई है, इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल को, ठीक है ना। यहाँ पर पतंगें वगैरह उड़ाई जाती हैं। 1989 से यहाँ पर इस फेस्टिवल का सेलिब्रेशन किया जा रहा है। बात क्लियर हो गई। अब जो ये मकर संक्रांति है ये हमारे देश भर में अलग अलग जगह में अलग अलग नाम से यहाँ पर सेलिब्रेट की जाती है। जैसे आप देखोगे तो नॉर्थ इंडिया में जैसे हिंदूज़ और सिख जो हैं वो लोहड़ी की से फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, है ना। सिख के अंदर आप देखोगे जो सिखिज़्म है वहाँ पर लोहड़ी की तरह इसको फेस्टि सेलिब्रेट किया जाता है। हमारे यहाँ पर आप देखोगे बाकी सेंट्रल इंडिया के अंदर इसको सुकरात की तरह यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं। देन उसके बाद में आसमीज़ जो है यहाँ पर जो बिहू होता है बिहू की तरह सेलिब्रेट करते हैं, वहाँ पे बिहू कहलाता है। देन उसके बाद में तमिल के अंदर पोंगल कहलाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे अलग अलग जगह पर ये अलग अलग नाम के नाम से यहाँ पर सेलिब्रेशन किया जाता है, ठीक है ना। बाकी देखो जैसे कि बिहू की मैंने बात की है तो असम के अंदर यहाँ पर बिहू नाम से इस पर्टिकुलर फेस्टिवल को हम सेलिब्रेट करते हैं। इसका सेलिब्रेशन होता है जब यहाँ पर देखो जो फसल की कटाई है बेसिकली वो हो चुकी है, फसल की कटाई यहाँ पर शुरू हो रही है असम के अंदर में, तो बेसिकली उस अवसर पर भी यहाँ पर इसका सेलिब्रेशन किया जाता है, ध्यान में रखना है। आगे आप देखोगे पोंगल, पोंगल के अंदर भी जो वर्ड पोंगल है इसका मतलब होता है ओवरफ्लो या फिर बॉइलिंग, बॉइलिंग ओवर, ये यहाँ पर इस वर्ड का मतलब है। तो पोंगल बेसिकली जब चावल की कटाई हो रही है, जब जो फसल है जैसे चावल हो गया, इसकी कटाई यहाँ पर हो रही है, है ना, इसका हार्वेस्टिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो लोग जो है ना बेसिकली यहाँ पर ये जो पोंगल है इसका सेलिब्रेशन करते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर आप कह सकते हो तमिलियंस भी इसी पर्टिकुलर फेस्टिवल का सेलिब्रेशन करते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे एक डिज़ाइन वगैरह बनाया जाता है पोंगल के अंदर में, कोलम्स कोलम्स यहाँ पर बनाए जाते हैं चावल के पाउडर का इस्तेमाल करके। बाकी मैं आपको थोड़ा सा और ज़्यादा डिटेलिंग्स प्रोवाइड करवाता हूँ। मकर संक्रांति के बारे में आपको खैर इतनी बात ध्यान में रखनी है। इसके पीछे का रीज़न क्या है मैंने आपको बताया, जो सन है ये डिनोट किया जाता है कि बेसिकली जो सन है वो एंटर करते हैं आ, मकर राशि के अंदर में, धनु राशि से मकर राशि में एंटर करते हैं। इस वजह से यहाँ पर हम लोग मकर संक्रांति का सेलिब्रेशन भी करते हैं। ठीक है, तो मकर राशि के बारे में आपको पता होगा। इस प्रकार से यहाँ पर हम कैप्रिकॉन बोलते हैं, ये यहाँ पर गोट का सिंबल नज़र आता है। बाकी मैंने आपको बताया कि देश भर में इसको अलग अलग नाम से हम लोग जानते हैं इस फेस्टिवल को, जैसे असम के अंदर माघ बिहू हो गया, झारखंड अंदर झारखंड के और बिहार के अंदर में मकर संक्रांत, उत्तर प्रदेश के अंदर में यहाँ पर खिचड़ी, देन उसके बाद में हरियाणा के अंदर में आप देखोगे खासकर यहाँ पर हरियाणा के अंदर माघी लोरी, फिर उसके बाद में गुजरात के अंदर में यहाँ पर उत्तरायण, देन उसके बाद में इधर महाराष्ट्र एमपी के अंदर मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं, उड़ीसा के अंदर मकर संक्रांति के नाम से, देन इधर वेस्ट बंगाल के अंदर में पौष संक्रांति के नाम से। इस प्रकार से यहाँ पर इस फेस्टिवल को देश भर में सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन अलग अलग नाम से यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। आई होप आपको ये बात जो है वो क्लियर हो चुकी है। अभी अभी से यानी इसी समय से मकर संक्रांति के बाद से दिन जो है वो लंबे होने स्टार्ट हो जाते हैं और धीरे धीरे गर्मी पड़नी भी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि सन का मूवमेंट नॉर्थवर्ड साइड जो है बढ़ जाता है, यानी कि नॉर्थ की साइड में सन जो है वो थोड़ा सा मूव करने लगता है। ठीक है, क्लियर हो गई बात, आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको यहाँ पर ये वाला देखने को मिल जाएगा। तो हमारी जितनी भी वेमेन है ना वो टीम अप कर चुकी हैं इंडिया से ताकि सूडान जाएं। सूडान बेसिकली जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है, सूडान के अंदर पिछले कुछ समय पर काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स, लड़ाइयाँ देखने को मिली हैं, वहाँ पर काफ़ी अशांति फैली हुई है। तो वहाँ पर शांति करने के लिए, शांति को बनाए रखने के लिए बेसिकली जितनी भी यहाँ पर जो वेमेन टीम है इंडिया से वो वहाँ पर जा रही है। अब आप कहोगे वेमेन टीम क्यों जा रही है वहाँ पर, तो आपको पता होगा, आपने एक वर्ड सुना होगा यूएन पीस कीपिंग मिशन, है ना, विमेन पीस कीपर्स। तो जो यूएन का ये जो मिशन है विमेन पीस कीपिंग करके, इसमें क्या होता है कि अलग अलग देशों से बहुत सारी जो विमेन है वो इस पर्टिकुलर बॉडी के अंदर आती हैं। इंडिया की साइड से भी काफ़ी सारी विमेन जो है इस यूएन पीस कीपिंग मिशन का हिस्सा हैं। और दुनिया भर में कोई कोई जो ऐसे देश जैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर ज़्यादातर आप देखोगे कई बार बहुत बड़े बड़े विवाद हो जाते हैं, डिस्प्यूट्स हो जाते हैं, वहाँ पे काफ़ी लड़ाइयाँ छिड़ जाती हैं। तो वहाँ पे शांति बनाने के लिए इन विमेन पीस कीपिंग मिशन को भेजा जाता है, ठीक है ना। तो अभी सूडान के अंदर भी शांति को मेंटेन करने के लिए जो इंडिया की जो टीम है विमेन पीस कीपिंग पीस कीपर्स की, वो बेसिकली यहाँ पर भेजी जा रही है। इससे पहले आप देखोगे सबसे बड़ी टीम साल 2007 में लाइबेरिया में भेजी गई थी। लाइबेरिया में जब यहाँ पर हालात ख़राब हो गए थे काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट्स की वजह से, वॉर की वजह से, तब हमने अपने देश का सबसे बड़ा जो यूनिट था विमेन पीस कीपर्स का, इस यूनाइटेड नेशन मिशन के तहत हमने यहाँ पर लाइबेरिया में भेजा था। तो 2007 के बाद अब यहाँ पर सबसे बड़ी टीम जो जा रही है वो सूडान के अंदर में जा रही है, वहाँ पे शांति को बनाने के लिए। तो वेमेन का पार्टिसिपेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे इनका क्या रोल होगा, देखो खासकर इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट के अंदर में, क्योंकि सूडान खासकर अफ्रीकन कंट्रीज़ में आप देखोगे काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स नज़र आते हैं, तो सूडान के अंदर में जो ये कॉन्फ्लिक्ट नज़र आ रहे हैं इस कॉन्फ्लिक्ट जोन में जो वेमेन हैं, बच्चे हैं, उनको बेसिकली मेजर सपोर्ट देने के लिए या फिर उनका ध्यान रखने के लिए यहाँ पर वेमेन बहुत अच्छा रोल प्ले कर सकती हैं। तो वेमेन को हम लोग यहाँ पर एज अ पीस कीपर की तरह यहाँ पर भेज रहे हैं, वहाँ पर शांति को मेंटेन करने के लिए वेमेंस को यहाँ पर भेजा जा रहा है, वेमेन को भेजा जा रहा है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं। अब मैं थोड़ा सा इस आर्टिकल का बैकग्राउंड समझाता हूँ। ये तो आपने करंट इशू पढ़ लिया कि हाँ क्या विवाद है और यहाँ पर शांति को बनाने के लिए इस प्रकार से United Nation peace keeping mission के तहत इंडियन जो विमेन टीम अप है, जो इंडियन विमेन टीम है वो तैयार हो चुकी है सूडान के लिए। ठीक है, अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग के बारे में बता देता हूँ, ये आखिरकार है क्या पूरा का पूरा पैटर्न इसका। यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग की शुरुआत होती है 1948 में, जब यूएनएससी ने जो यूएन मिलिट्री है इसको यहाँ पर मिडिल ईस्ट में भेजा था। तब से यहाँ पर शुरुआत होती है, क्योंकि वहाँ पर शांति बनाने के लिए इन्होंने कुछ बेसिकली यहाँ पर पीस कीपर्स को भेजा था, तब से यहाँ पर इसकी शुरुआत हो गई। यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग के अंदर क्या होता है, ये अलग अलग देशों की मदद करती है ताकि वहाँ पर शांति को मेंटेन किया जा सके। वहाँ पे अगर कोई लड़ाइयाँ हो रही हैं, कंट्री के अंदर इंटरनल डिस्प्यूट्स, वॉर्स चल रही हैं, तो उनको यहाँ पर ठीक किया जा सके, ये इसका एक मेजर पर्पज़ है। लेकिन पहले तो यहाँ पर मैन का एक बहुत बड़ा रोल था, बाद में आप देखोगे जो इंडियन वेमेन है इन्होंने यहाँ पर पीस कीपिंग फोर्स को बेसिकली ज्वाइन किया। बहुत सारी जो अलग अलग देशों की वेमेन हैं उनका भी एक पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है इन पीस कीपिंग फोर्स के अंदर में। अगर मैं आपको बैकग्राउंड बताऊं तो इतिहास में पहली बार यह हुआ था कि इंडिया ने ऑल फीमेल जो फॉर्म्ड पुलिस यूनिट है, जिसको हम एफपीयू बोलते हैं, ये तैनात कर दी थी लाइबेरिया में साल 2007 के अंदर में, क्योंकि लाइबेरिया में एक सिविल वॉर छिड़ चुका था तो हालत काफ़ी ख़राब हो चुके थे। इस वजह से यहाँ पर पहली बार इतिहास में एक सबसे बड़ा जो यूनिट वेमेन पीस कीपर्स का गया था वो लाइबेरिया में गया था। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पर हमारा मकसद है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा फीमेल पार्टिसिपेशन इस पर्टिकुलर इवेंट के अंदर बढ़ाते रहें, जो कि दुनिया भर में शांति को प्रमोट करने का काम करेगा। और इसका इंपॉर्टेंस ये भी है कि हम दुनिया को ये दिखा सकते हैं कि हमेशा ही मैन जो है वो डोमिनेट नहीं कर सकता। यहाँ पे वेमेन का एक बहुत बड़ा रोल होता है। जो वेमेन पुलिस ऑफिसर्स हैं इंडिया से, यहाँ पर इन्होंने ये जो सोच है ना लोगों की, वो यहाँ पर तोड़ दी है। जो ये छोटी सोच है, रूढ़िवादी सोच है, यहाँ पर इसको तोड़ दी है कि यहाँ पर डिफेंस के मामले में सिर्फ मैन ही आगे हो सकते हैं, वेमेन पीछे रह सकती हैं। तो वो यहाँ पर कहीं ना कहीं आप देखोगे आ, उस चीज़ को मात देते हुए जो इंडियन वेमेन आपको पीस कीपर्स देखने को मिलेंगे, इन्होंने आप कह सकते हो एक नया बेसिकली स्टेज जो है वो बनाकर दिखा दिया है दुनिया भर में। ठीक है, आई होप आपको ये बात क्लियर हुई। देन हम बात करेंगे कि करंट स्टेटस क्या है, यानी कि आज के समय में जो ये वेमेन है यूएन पीस कीपिंग फोर्स के अंदर में वो कितनी है, प्लस कैसे कैसे पैटर्न स्टार्ट होता है, वो चीज़ें हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। देखो वेमेन का जो रोल है ना यहाँ पे बहुत बड़ा होता है। पुलिस, मिलिट्री, सिविलियन, कुछ इस प्रकार के रोल देखने को मिलते हैं वहाँ पे। खासकर बेसिकली कोई सी भी देश के अंदर कोई डिस्प्यूट्स हो रहे हैं तो वहाँ पर जो वहाँ पे जब डिस्प्यूट हो रहे हैं, कोई कॉन्फ्लिक्ट, कोई लड़ाइयाँ हो रही है, तो वहाँ पे जो वेमेन हैं, बच्चे हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए वेमेन एक बहुत बेहतर रोल प्ले कर सकती है, जैसे मैंने आपको बताया। अगर हम लोग नंबर्स की बात करें तो यूएन के अकॉर्डिंग बात करें तो साल 2020 के अंदर में लगभग 95,000 के आसपास आपको पीस कीपर्स ये देखने को मिलती हैं, ठीक है ना, जिसमें से यहाँ पर अलग अलग देशों की जो विमेन है उनका एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पर देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद में कई सारे इसी प्रकार के जो इनिशिएटिव है वो उठाए गए हैं विमेन को सपोर्ट करने के लिए। अब आप देखोगे कि ये जो विमेन है, विमेन को इस पर्टिकुलर मिशन के अंदर लेकर आना ये क्यों है इतना इंपॉर्टेंट। सबसे पहली चीज़, इससे क्या होगा, बेटर एक्सेस मिलेगा, क्योंकि अगर इस फोर्स के अंदर विमेन होंगी ना तो अच्छे से यहाँ पर वहाँ पर जिस भी देश में लड़ाइयाँ चल रही होंगी वहाँ पर जो विमेन होंगी, बच्चे होंगे, उनको सपोर्ट कर पाएंगी। ये मैं आपको तीसरी बार बता चुका हूँ, ये इस आर्टिकल में ये चीज़ बार बार मेंशन की गई है, है ना। तो यहाँ पर उनको बचा सकेंगी। दूसरा, यहाँ पर एक बेसिकली ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस यहाँ पर बिल्ड होता हुआ नजर आएगा, ठीक है ना। विमेंस के साथ में इंटरेक्शन करने में वो बेसिकली जो विमेन परेशानी में है वो विमेन के साथ में आराम से इंटरेक्शन कर सकती है, तो वो चीज़ें भी यहाँ पर नज़र आएंगी। तो इस वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो विमेन का रोल जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल पर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आप देखोगे UPSC ने साल 2010 में एक ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लिया था, मतलब ऐसे ही क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई यहाँ पर आ, इस पर्टिकुलर आर्टिकल से मैच होता हुआ नहीं है, लेकिन क्वेश्चन ये था, which one of the following is not related to United Nation. आपको चार अलग अलग बॉडीज़ यहाँ पर दी गई हैं, इनमें से कौन सी बॉडी है जो कि यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड नहीं है, ये आपसे पूछा गया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है वैसे बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट्स, ये बॉडी यहाँ पर यूनाइटेड नेशन की नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये बात हो गई। I hope आपको यहाँ पर पूरी तरह से क्लैरिटी जो है इस पर्टिकुलर आर्टिकल के रिगार्डिंग मिल चुकी है। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पे दो छोटे छोटे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे, दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट हैं, बट मैं थोड़ा सा मेजर फोकस करने वाला हूँ इस छोटे वाले आर्टिकल की तरफ, ठीक है ना। यहाँ पर क्या है कि आरबीआई ने अभी यहाँ पर बोला है कि आने वाले समय में हम क्या करेंगे, ग्रीन बॉन्ड्स को जारी करेंगे। ग्रीन बॉन्ड्स को दो हिस्सों में यहाँ पर जारी किया जाएगा। तो आरबीआई ने कल के दिन ये स्टेटमेंट दिया कि जो सॉवरन ग्रीन बॉन्ड्स होते हैं ना, जैसे गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं, है ना, आप अगर सोने में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो गोल्ड बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो, वैसे यहाँ पर ये ग्रीन बॉन्ड्स देखने को मिलते हैं। तो जो सोवरन ग्रीन बॉन्ड्स हैं इनको आने वाले समय में दो हिस्सों में दिया जाएगा, दो हिस्सों में ये बॉन्ड्स जारी करे जाएंगे। आठ हज़ार करोड़ रुपए के बॉन्ड्स जारी किए जाएंगे, एक पच्चीस जनवरी को और एक यहाँ पर नौ फरवरी को। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो, आपको इसके बदले में जो इंटरेस्ट जो ब्याज है वो भी मिलेगा, ठीक है। अब आप कहोगे ग्रीन बॉन्ड्स होते क्या है, मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पर समझाता हूँ बहुत सिंपल से भाषा में। देखो बॉन्ड क्या होता है, बॉन्ड बेसिकली एक पेपर देखने को मिलेगा, यहाँ पर एक इंस्ट्रूमेंट देखने को मिलेगा जहाँ पर क्या होगा, सरकार आपको यहाँ पर एक आप कह सकते हो कि प्रूफ देगी। अगर आप सरकार के पास में पैसा जमा करना चाहते हो, एक इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, वहाँ पर निवेश करना चाहते हो और वहाँ पर इन्वेस्ट करने के बाद में अपना रिटर्न लेना चाहते हो, पैसा कुछ अलग से return as a interest as a ब्याज कमाना चाहते हो, तो सरकार की जो बॉन्ड्स आती हैं आप उनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, उसमें पैसा लगा सकते हो। तो ये जो बॉन्ड्स है आपको यहाँ पर ये जो बॉन्ड है पेपर जो है आपको मिल जाएगा, आप जितना पैसा दोगे उसके हिसाब से बॉन्ड तैयार करके गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करवा देगी, ठीक है। ये तो होता है बॉन्ड। लेकिन अब बात आती है ग्रीन बॉन्ड्स की। ग्रीन बॉन्ड क्या होता है? ग्रीन बॉन्ड बेसिकली जो वर्ड है ना ग्रीन, ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, ठीक है।
जब भी ग्रीन वर्ड की बात की जाए तो बेसिकली वो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। तो ये ग्रीन बॉन्ड का मकसद ये होगा कि सरकार इस ग्रीन बॉन्ड को जारी कर कर पैसा कलेक्ट करेगी, क्योंकि लोग यहाँ पर जब ये सरकार 8000 करोड़ रुपए के बॉन्ड जारी कर रही है मार्केट के अंदर में, तो लोग यहाँ पर इतना पैसा इन्वेस्ट करेंगे और लोगों को यहाँ पर इस पर ब्याज मिलेगा। तो सरकार के पास में जब ये पैसा आएगा ना, तो इस पैसे का इस्तेमाल किया जाएगा एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन देने के लिए, हमारे एनवायरनमेंट को, हमारे वातावरण को, एटमॉस्फेयर को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए, ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए। तो इसी वजह से यहाँ पर ग्रीन बॉन्ड इसको बोला गया है, क्योंकि ये एनवायरनमेंट को बचाने के लिए काम करेगा। इसके अलावा इस पैसे का कहीं दूसरी जगह पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ग्रीन बॉन्ड्स क्या होते हैं, आई होप आपको ये बात क्लियर हो चुकी होगी। नहीं क्लियर हुई है तो मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ, थोड़ा डिटेल में चलते हैं। सारी जो इन्फॉर्मेशन है लिखित में आपको यहाँ मिल जाएगी, क्वेश्चन बन सकता है। आपको पता होगा UPSC ने सोवरेन गोल्ड बॉन्ड को लेकर सवाल पूछ लिया था, याद होगा, मैंने कई बार डिस्कस किया हुआ है, ठीक है ना। वैसे यहाँ पर ग्रीन बॉन्ड को लेकर भी सवाल बन सकता है। तो ग्रीन बॉन्ड मैंने आपको बता दिया, ये बॉन्ड जो है ना, ये कंपनीज, उसके बाद में जो अलग अलग देश हैं, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये सब यहाँ पर जारी करती हैं ताकि यहाँ पर ढेर सारी फंडिंग ये ले सकें, पैसा इनके पास में आए और उसके बाद में वो जो पैसा है वो इस उस पैसे का यहाँ पर ये लोग इस्तेमाल कर सकें रिन्यूएबल एनर्जी को बनाने में, क्लीन ट्रांसपोर्टेशन, ग्रीन बिल्डिंग्स को बनाने में, या इसी प्रकार से एनवायरनमेंट को सपोर्ट करने के लिए और दूसरे प्रोजेक्ट्स के अंदर यहाँ पर ये पैसा लगाया जाता है, ठीक है। अब आप देखोगे इसमें यहाँ पर जो भी पैसा कलेक्ट होगा वो सब ग्रीन प्रोजेक्ट्स के लिए लगाया जाएगा, ये मैंने आपको बता दिया। साल 2020 के अंत तक अगर हम देखें तो इस प्रकार से 24 सरकारें, दुनिया भर में 24 ऐसी यहाँ पे गवर्नमेंट्स थी जिन्होंने इस प्रकार से सोवरन ग्रीन बॉन्ड्स को जारी किया था और ढेर सारा पैसा यहाँ से कलेक्ट किया था। ये बातें मैं कैसे बता रहा हूँ, तो इसको लेकर एक पर्टिकुलर रिपोर्ट आई थी, ठीक है ना, तो उसने ये बात बताई थी कि दुनिया भर के अंदर कई सारी जो कंट्रीज़ है इस प्रकार से पैसा उठाती हैं ग्रीन बॉन्ड को जारी करके, ठीक है। अब ग्रीन बॉन्ड के बेनिफिट्स क्या हैं? कई सारे बेनिफिट्स हैं। इन्वेस्टर ने जो पैसा लगाया है उसको रिटर्न मिल जाएगा, उसने पैसा अपना निवेश कर दिया है, उसको कोई यहाँ पर घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसके पास में बॉन्ड मिल चुका है और यहाँ पर उसके ऊपर रिटर्न भी मिलेगा, ब्याज भी मिलेगा। साथ ही साथ में सरकार के पास में पैसा आया तो वो पैसा यहाँ पर एनवायरनमेंट को बचाने के लिए मदद करेगा। तो दोनों तरफ से यहाँ पर बेनिफिट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, दोनों ही लोगों को यहाँ पर फ़ायदे देखने को मिल जाएंगे, ये आप कह सकते हो, ठीक है। तो सोवरेन ग्रीन बॉन्ड्स के कई सारे बेनिफिट्स नज़र आते हैं। हमारे देश भर में आप देखोगे इस प्रकार से कई बार बॉन्ड्स जो है वो जारी करे गए हैं। एक क्लाइमेट बॉन्ड इनिशिएटिव है, क्लाइमेट बॉन्ड इनिशिएटिव के अकॉर्डिंग बात करें तो जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी यहाँ पर क्या करती हैं, इस प्रकार से ग्रीन बॉन्ड्स को यहाँ पर जारी करती हैं। इंडिया की कंपनीज भी यहाँ पर ग्रीन बॉन्ड्स को जारी करती हैं। तो इन सब ने मिलकर कई सारा जो ग्रीन बॉन्ड्स है वो जारी कर रखा है, ये आपको ध्यान में रखना है। इंडिया के अंदर भी लगभग अट्ठारह बिलियन डॉलर्स का जो ग्रीन बॉन्ड है वो इशू कर रखा है। भारत की कंपनीज ने अट्ठारह बिलियन डॉलर का ग्रीन बॉन्ड इशू कर रखा है, ये आपने यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो इस प्रकार से अभी फिर से ग्रीन बॉन्ड देने वाले हैं 25 जनवरी और उन 9 फरवरी को। तो अगर कोई इन्वेस्ट करना चाहता है तो इस प्रकार से ग्रीन बॉन्ड के अंदर इन्वेस्ट कर सकता है। क्लियर हुई बात? चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। इसके बाद एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर ये वाला देखने को मिलेगा। तो हुआ क्या यहाँ पर, यूनाइटेड किंगडम का एक शिप है, इस शिप का नाम क्या है? तो ये जो आपको शिप दिख रहा है ना, ये जो वेसल दिख रहा है, ये बेसिकली दस्तक मारने वाला यानी निगरानी वाले करने वाला पेट्रोलिंग वेसल है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है एच एम एस तामर। तो ये वेसल अभी इंडियन ओशन में आ गया है, तो इंडियन ओशन में परमानेंट रहेगा। अब परमानेंट क्यों रहेगा? क्योंकि यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम और इंडिया दोनों ने मिलकर कोलेब्रेशन कर लिया है कि बिल्कुल इंडियन ओशन रीजन की हम सुरक्षा करेंगे और सिक्योरिटी मेंटेन करने के लिए ये यूके का जो ये जहाज़ है ये बेसिकली आ चुका है इंडियन ओशन के अंदर में। ठीक है, ये अंडमान निकोबार आइलैंड्स तक आपको आता हुआ नज़र आएगा। ये इंडियन ओशन पर रहेगा और वहाँ पे सुरक्षा देगा उस पर्टिकुलर ओशन को। तो आने वाले पाँच दिनों के अंदर, क्योंकि अब तो ये आ चुका है अंडमान निकोबार आइलैंड में, अब आने वाले पाँच दिन तक हम क्या करेंगे कि जो इस पर्टिकुलर जहाज़ के ऊपर जो क्रू मेंबर्स हैं उनके साथ में एक अभ्यास भी कंडक्ट करेंगे, एक अभ्यास भी किया जाएगा। ठीक है, बाकी मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे यहाँ पर थ्रेट्स बढ़ते जा रहे हैं दुनिया भर में, यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर इनस्टेबिलिटी बढ़ रही है, इंडियन ओशन के अंदर जो प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं उनको यहाँ पर कम करने के लिए जो भारत है वो कहीं ना कहीं यूके का इस प्रकार से सपोर्ट ले रहा है। यूके के साथ में कोलेबरेट करके इंडियन ओशन के अंदर हम सिक्योरिटी को मेंटेन कर रहे हैं। तो UK ship on permanent deployment in Indo Pacific makes first port call in India. I hope आपको ये बात क्लियर हो चुकी होगी। ठीक है, इसके अलावा इस आर्टिकल में कुछ भी नहीं था, कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं था, बस खाली इतनी सी बात थी। आने वाले समय पर हो सकता है इसके ऊपर एडिटोरियल पब्लिश कर लिया जाए या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ जाएं तो आप वहां पर पढ़ सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पर अभी के लिए बस इतनी सी ही बात आपको पढ़नी है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ आते हैं। अगले आर्टिकल में बात की जा रही है एनसीसी के बारे में। आपने एनसीसी के बारे में तो डेफिनेटली सुना होगा, यानी नेशनल कैडेट कॉर्प्स यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म होती है। तो अभी हम लोग 26 जनवरी को रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन होगा उसके लिए बेसिकली जो परेड है ना उसकी तैयारी की जा रही है। तो आप देख पाओगे जो ये एनसीसी है, एनसीसी बेसिकली यहाँ पर ये रिपब्लिक डे के लिए परेड की पूरी तरह से तैयारी कर रहे हैं और यहाँ पर अलग अलग कैडेट्स आए हुए हैं, यानी कि दुनिया भर से लगभग 19 कंट्री से यहाँ पर जो कैडेट्स हैं उनको भी बेसिकली पार्टिसिपेट करवाया गया है। यहाँ पर यूएस के एनसीसी के कैडेट्स देखने को मिलेंगे, यूके के Argentina, Brazil, Mongolia, Russia, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, Nepal, इन कंट्रीज से यहाँ पर ये कैडेट्स आए हैं जो कि अभी इस परेड के अंदर पार्टिसिपेट लेने वाले करने वाले हैं। ठीक है, और इंडिया से भी आप देखोगे इन 28 राज्यों से और इन यूनियन टेरिटरी से भी यहाँ पर काफ़ी सारे एनसीसी जो कैडेट्स हैं इन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेशन किया है और लंबे समय तक लगभग आप कह सकते हो ये कैंप चलने वाला है। और उसके बाद में ये तो ये पूरा का पूरा एक महीने का रिपब्लिक डे कैंप चलेगा। उस कैंप के अंदर यहाँ पर ये सारे के सारे साथ में मिलकर यहाँ पर काम करने वाले हैं, ये बात यहाँ पे ध्यान में रखनी है। तो एनसीसी यहाँ पर न्यूज़ में बना हुआ है, तो आपसे ये तो पूछा नहीं जाएगा कि कितने देशों के लोगों को बुलाया और कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया, ये सब कोई भी चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी। एग्जामिनेशन में यहाँ पर कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। बट यहाँ पर एनसीसी न्यूज़ में है तो आपको थोड़ा सा एनसीसी के बारे में पता होना चाहिए, यानी कि नेशनल कैडेट कॉर्प्स के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए।
जैसे यहाँ पर इसको किस कमेटी ने रिकमेंड किया है, ऐसे कई बार सवाल बने हैं, है ना। मैं आपको एग्जाम्पल अभी बताऊंगा आगे, लेकिन पहले हम आर्टिकल को देखते हैं। एनसीसी की बात करें तो नेशनल कैडेट कॉर्प्स, मैंने आपको इसकी फुल फॉर्म बताया। इस पर्टिकुलर एनसीसी को बनाया गया था 1948 में, देश की आज़ादी के एक साल बाद। एक कमेटी थी एच एन कुंजरू कमेटी, इसके रिकमेंडेशन के बेसिस पर बनाया गया था। ऐसे सवाल कई बार बनते हैं कि हाँ इस बॉडी को किस कमेटी के रिकमेंडेशन के ऊपर बनाया गया है। जैसे आपको पता होगा वेस्टर्न घाट और साथ ही साथ में ईस्टर्न घाट, है ना, कस्तूरी रंगन कमेटी, तो उस कमेटी को लेकर सवाल पूछ लिया गया था कि ये कमेटी बेसिकली किस चीज़ के लिए बनाई गई थी। तो ध्यान रखना H N Kunzru committee basically NCC को बनाने के लिए बनाई गई थी। ठीक है, आगे आते हैं। देन उसके बाद में करंट टाइम पर देखोगे तो लगभग आज के समय पर 14 लाख के आसपास ये कैडेट्स देखने को मिलते हैं। आर्मी, नेवी और एयरफोर्स विंग से 14 लाख के आसपास कैडेट्स हमारे पास में निकल कर आते हैं। एनसीसी अपने आप में एक सबसे बड़ी यूनिफॉर्म यूथ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलती है पूरे दुनिया भर में। इस प्रकार की यहाँ पर बॉडी आपको ये नज़र आती है। ठीक है, अलग अलग यहाँ पर ट्रेनिंग कैंप्स करवाए जाते हैं, एडवेंचर एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं, मिलिट्री ट्रेनिंग यहाँ पर दी जाती है इन एनसीसी वालों को। ठीक है ना, आपको पता होगा स्कूल के अंदर, कॉलेजेस के अंदर भी यहाँ पर बच्चों को एनसीसी के अंदर पार्टिसिपेट करवाया जाता है, उनको ये प्रॉपरली ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करवाते हैं। उससे यहाँ पर आगे इन व्यक्तियों को जो भी यहाँ पर आगे डिफेंस सेक्टर में जाना चाहते हैं उनको बहुत मदद मिलती है। मिनिस्ट्री की बात करें तो NCC basically ministry of defence के अंडर में आती है, ध्यान रखना। लेकिन इस पर्टिकुलर बॉडी को हेड करने के लिए एक डायरेक्टर जनरल होते हैं। डायरेक्टर जनरल वो जिन जो कि बेसिकली 3 स्टार मिलिट्री रैंक के ऑफिसर हो, उनको यहाँ पर रखा जाता है जो कि इस पर्टिकुलर बॉडी के डायरेक्टर होते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंस की बात करें तो एनसीसी हमेशा से एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता हुआ आया है। जब जब देश में इमरजेंसी सिचुएशन पड़ी है तब तब यहाँ पर एनसीसी के जो यहाँ पर कैडेट्स हैं वो देश के लिए मदद करने के लिए उतर कर आए हैं। जैसे अगर हम एग्जाम्पल लें पेंडेमिक के समय का, तो कोविड नाइन्टीन के समय पर लगभग साठ हज़ार के आसपास जो एनसीसी कैडेट्स हैं इनको अलग अलग जगह पर फैला दिया गया था, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में, स्टेट्स के अंदर में लोगों को सपोर्ट करने के लिए। इवन यहाँ पर इन कैडेट्स का जो कंट्रीब्यूशन है ये अलग अलग इनिशिएटिव के माध्यम से किया गया था एक्साइज योगदान के अंदर में, ताकि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो पेंडेमिक मतलब जो फैला पड़ा था उसका प्रॉपरली मैनेजमेंट करने के लिए एनसीसी का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। और हमेशा से यहाँ पर इन कैडेट्स ने पार्टिसिपेट किया है स्वच्छता अभियान के अंदर में, है ना, मेगा पोल्यूशन पखवाड़ा के अंदर में, पोल्यूशन को रोकने के लिए यहाँ पर ये सख्त रहे हैं हमेशा से ही। उसके बाद में यहाँ पर इनका एक और एक तरीके से आप देखने को मिलेगा कि लगातार इन्होंने एक जागरूकता फैलाई है सरकारी इनिशिएटिव के बारे में, digital literacy, international day of yoga, इन सब चीज़ों के बारे में लगातार इन्होंने जागरूकता भी फैलाई है, आप ऐसा देख पाओगे। ठीक है, तो एनसीसी क्या है, किस कमेटी ने बनाया था, बस खाली यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात जो है ना कि किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर यह बनाए वो ध्यान रखना, सवाल यहाँ पे आपसे बन सकता है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। देखो यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है ये वाला, आपको पता है काफ़ी सारे लोगों ने मुझे को कमेंट भी करके भी ये बोला था कि सर देश भर में जैन कम्युनिटी प्रोटेस्ट कर रही है, जैन कम्युनिटी का विरोध चल रहा है सरकार के खिलाफ में, ये क्यों चल रहा है आपने बताया नहीं। ये चीज़ें मैंने आज के मॉर्निंग वाले वीडियो में बता रखा है, बहुत डिटेल से एक्सप्लेनेशन कर रखा है। देखो यहाँ पर मैं बताऊंगा ना तो अगेन मुझे यहाँ पर पंद्रह मिनट लगेंगे समझाने के लिए और वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो इससे अच्छा मैं आपको एक सोल्यूशन यही दे रहा हूँ कि आज का मॉर्निंग का वीडियो, आज का ही वीडियो है, तो करना क्या है, 7 January Indian Express by Deepak Yadav लिख देना, आपको वीडियो मिल जाएगा। या फिर चैनल पर जाओगे, इसके आगे पीछे वीडियो आ रहा होगा, इसके जस्ट चैनल पर जाओगे, वीडियोज़ वाला सेक्शन ओपन करोगे तो इसके ही नीचे जस्ट वो वीडियो आपको मिलेगा। वहाँ पर प्लीज़ आप लोग उस वीडियो को ओपन करोगे तो पहला ही आर्टिकल, सबसे पहला आर्टिकल मैंने जैन कम्युनिटी प्रोटेस्ट के बारे में डिस्कस किया है, तो आप प्लीज़ उस वीडियो को मिस मत करना। वो टॉपिक बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, वहाँ पे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी कि आखिरकार यहाँ पर जो जैन समुदाय है वो क्यों प्रोटेस्ट कर रहा है, उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस के बारे में डिस्कशन किया है, तो आपसे लोकेशन वाइज क्वेश्चंस प्लस यहाँ पर जैनिज्म को लेकर क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो सब चीज़ें मैंने कवर की हुई हैं। तो प्लीज़ मैं आपसे कहूँगा उसको मिस मत करना, उसको फटाफट यहाँ पर देख लेना, ठीक है। आगे आते हैं, फिर एक छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ये वाला। यहाँ पे क्या बात की जा रही है, सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी को डायरेक्ट किया है कि भाई वो जो कमेटी है वो क्या करे। सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी से ये बोला है कि भैया आप रोड सेफ्टी को लेकर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को यहाँ पर तैयार करो, यानी कि जो भी हमारी रोड सेफ्टी है, आपको पता होगा रोड पर एक्सीडेंट्स होने की वजह से कई सारे लोगों की जान चली जाती है, तो इसके लिए हम क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आ सकते हैं ताकि लोगों की जो ये जान जा रही है इसको रोका जा सके। क्योंकि ये प्रॉब्लम एक ऐसी है, यहाँ पे इन पर्टिकुलर मामलों में आप देखोगे तो यहाँ पे हम लोगों की जान जाने से रोक सकते हैं, थोड़ा बहुत यहाँ पर स्ट्रिक्ट होकर, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट मेंशन करता है कि इस कमेटी से ये बोला कि आप रूल्स एंड रेगुलेशंस को तैयार करो जो कि रोड सेफ्टी को इंश्योर करेगा, यानी रोड सेफ्टी के बारे में यहाँ पर चर्चा करेगा, हमारे रोड्स को और ज़्यादा सिक्योर करेगा, एक्सीडेंट्स को कम करने में मदद करेगा। तो ये रोड सेफ्टी का पूरा पर्टिकुलर टॉपिक है क्या, आओ हम थोड़ा सा डिटेल से यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखो रिसेंटली क्या होता है, एक लैंसेट स्टडी निकल कर आती है। उस स्टडी ने यह बताया कि इंडिया के अंदर में हर साल बीस हज़ार के आसपास लोगों की जान जाती है एक्सीडेंट की वजह से, और उस एक्सीडेंट के पीछे का पता है कारण क्या है, स्पीडिंग, यानी कि आप कह सकते हो जो स्पीड है गाड़ी की वो बहुत ज़्यादा होना, एक हद से ज़्यादा स्पीड होने की वजह से बीस हज़ार लोगों की हर साल जान जाती है। फिर उसके बाद में ये बताया कि भारत के अंदर मेजर जो रोड एक्सीडेंट्स हो रहे हैं ना, इसके पीछे चार फैक्टर्स हैं, चार चीज़ें हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर स्पीडिंग, यानी कि एक ओवर स्पीडिंग हो जाना, ज़्यादा तेज़ गाड़ी चलाना, उसकी वजह से यहाँ पर जान जाती है। दूसरा यहाँ पर शराब वगैरह पीकर गाड़ी चलाना। तीसरा यहाँ पर हेलमेट्स का इस्तेमाल ना करना, इसके चक्कर में भी यहाँ पर आप कह सकते हो लोगों की जान जाती है। उसके बाद में चौथा यहाँ पर है सीट बेल्ट्स का इस्तेमाल ना करना। कार के अंदर जब सीट बेल्ट है यार, आप हेलमेट है आपके पास में, गाड़ी के साथ में हेलमेट मिला है तो उसका यूज़ करना यूज़ करना चाहिए, वैसे लोग करते नहीं हैं, तो बेसिकली यहाँ पर इसके चक्कर में लोगों की जान जाती है। तो ये चार फैक्टर्स ऐसे हैं जिसको रोका जा सकता है। आप खुद सोचो, है ना, ओवर स्पीडिंग को रोका जा सकता है, हमारे पास में प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन होने चाहिए। दूसरा यहाँ पर हेलमेट्स का यूज़ करवाया जा सकता है लोगों के लोगों से, सीट बेल्ट्स का यूज़ करवाया जा सकता है, है ना। ये शराब वगैरह जो लोग पीकर गाड़ी चलाते हैं बेसिकली इसके चक्कर में भी जान जाती है, इसको भी रोका जा सकता है। तो ये जो डेथ हो रही है इन चार फैक्टर्स की वजह से, इनको रोका जा सकता है, वो बात यहाँ पे बोली जा रही है, बट हम रोक नहीं पा रहे हैं। इसलिए सुप्रीम कोर्ट इस कमेटी से बोलता है कि भैया क्या करना है आपको, आपको यहाँ पर रोड सेफ्टी इंश्योर करते हुए आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आने हैं, ठीक है ना। और ये अर्जेंटली काम करना है क्योंकि ये सिचुएशन और बदतर होती जा रही है साल ब साल, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब कुछ की हाईलाइट्स को हम लोग देखते हैं। देखो, ministry of road transport and highway के अकॉर्डिंग बात करें, इनकी 2020 की रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये बताया गया कि इंडिया के अंदर में लगभग one lakh thirty one thousand seven hundred and fourteen मृत्यु हुई थी, यानी जान गई थी रोड एक्सीडेंट्स की वजह से। तो आप इमेजिन कर सकते हो 1,32,000 के आसपास अप्रॉक्स कह सकते हो जान गई है लोगों की एक्सीडेंट्स की वजह से। तो ये कहीं ना कहीं डेथ में आप कह सकते हो एक बहुत बड़ा नंबर हो जाता है। और इसमें से लगभग 69% लोगों की जान गई है गाड़ी की स्पीड ज़्यादा तेज़ होने की वजह से, 30% लोगों की जान गई है हेलमेट ना इस्तेमाल करने की वजह से, 11% लोगों की जान गई है सीट बेल्ट्स ना यूज़ करने की वजह से। तो ये प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं आज के समय पर बहुत ज़्यादा नज़र आ रही हैं, जिसको हमें रोकना होगा। तो इसी वजह से जो रोड सेफ्टी है ना, इसका इंपॉर्टेंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा हो जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। क्योंकि आप देखोगे हम इन चीज़ों को रोक सकते हैं और रोकने के लिए आपको यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर काम भी करना पड़ेगा। लेकिन आज हम रोड सेफ्टी के ऊपर ध्यान इसलिए भी नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि आप देखो ये जो एक्सीडेंट्स बढ़ते जा रहे हैं ना, इसके पीछे कुछ कारण भी हैं। सबसे पहला कारण है कि हमारा रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा है भी नहीं, कहीं पर गड्ढे और कहीं पर किस प्रकार का यहाँ पर मटेरियल इस्तेमाल किया गया है जिससे रोड यहाँ पर ज़्यादा समय तक रुकती नहीं है। तो काफ़ी बार इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर काफ़ी ज़्यादा कमी देखने को मिलेगी। दूसरा यहाँ पर आप देखने को मिलेगा कि लोग ओवर स्पीडिंग कर रहे हैं, बिना सीट बेल्ट के चल रहे हैं, अल्कोहल का इस्तेमाल करके गाड़ी चला रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोग उसको इग्नोर कर देते हैं, उसके ऊपर ज़्यादा कोई कदम उठाए नहीं गए, सख्त कदम नहीं उठाए गए, जिसके चक्कर में अगेन यहाँ पर आप कह सकते हो ये एक्सीडेंट्स बढ़ते जा रहे हैं। तीसरा एक और कारण देखने को मिलेगा डिस्ट्रैक्शन। काफ़ी बार जो लोग हैं ना मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर लेते हैं, हेलमेट के अंदर मोबाइल फ़ोन लगा लेते हैं और बातचीत यहाँ पर करते करते गाड़ी चला रहे हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ा कारण बना है रोड एक्सीडेंट का। देन उसके बाद में एक कारण है ओवरलोडिंग, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बचाने के लिए भैया जो सामान है वो दो गाड़ी के बराबर का सामान है, आपको दो गाड़ी में भेजना चाहिए, लेकिन आपने यहाँ पे सोचा यार एक गाड़ी का खर्चा और बढ़ जाएगा, उस उठाकर सब एक गाड़ी के अंदर ही भर दिया, दो गाड़ी का सामान एक गाड़ी के अंदर भर दिया, तो इससे क्या हो जाएगा, वो ओवरलोडिंग हो जाएगी, उसका जो बैलेंस है गाड़ी का वो संभलेगा नहीं, तो उसके चक्कर में भी आप कह सकते हो वो कहीं ना कहीं एक्सीडेंट का एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं बहुत सारे कारण हैं जो कि कहीं ना कहीं एक्सीडेंट्स को और ज़्यादा बदतर बनाते जा रहे हैं कंट्री के अंदर में, वो बात यहाँ पे बताई गई है। इसका इम्पैक्ट डायरेक्टली पड़ता है हमारी इकोनॉमी के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर लोगों की जान जा रही है, इसका डायरेक्टली हमारे इकोनॉमी के ऊपर, डायरेक्टली जीडीपी के ऊपर पड़ता है इन एक्सीडेंट्स की वजह से, जिसको हम लोग रोक सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। ठीक है, तो ये अपने आप में कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, आई होप आप इसको समझ चुके होंगे। साथ ही साथ मैंने आपको बताया सुप्रीम कोर्ट ने क्या मेंशन किया है कमेटी से, वो बात भी आपको क्लियर हो चुकी होगी। बाकी जैन कम्युनिटी वाला जो आर्टिकल है मैंने आपको बता दिया है कहाँ से पढ़ना है, मॉर्निंग वाले वीडियो से। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं।
नेक्स्ट आते हैं इकोनॉमी के पेज पर। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ रेलिवेंट आर्टिकल्स हैं, आओ हम लोग इसको देखते हैं। दो आर्टिकल हैं, दोनों में से यहाँ पर जो इकलौता सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा वो ये वाला है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या बात की जा रही है कि जो हमारा फिनिश्ड स्टील एक्सपोर्ट होता है, हम लोग काफ़ी सारा स्टील प्रोड्यूस भी करते हैं अपने देश में और उसको एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो जो स्टील एक्सपोर्ट है अप्रैल से लेकर दिसंबर 2022 की बात कर रहे हैं, पिछले साल की बात कर रहे हैं, तो उस दौरान यहाँ पर हमारा एक्सपोर्ट आधा हो चुका है, एक्सपोर्ट बहुत कम हो गया है। तो ये कहीं ना कहीं हम लोगों को घाटा ही एक तरीके से प्रोवाइड करवा रहा है। तो ये यहाँ पर एक रिपोर्ट ने बताया एक्सपोर्ट यहाँ पर कितना गिरा है, 54.1% तक यहाँ पर ये एक्सपोर्ट गिरा गिर चुका है स्टील का। रीज़न क्या है यहाँ पर? रीज़न है कि जो ग्लोबल मार्केट है, जो दुनिया भर की मार्केट है, जो हमसे स्टील खरीदा करती थी, उनका कंजम्पशन कम हो गया है, ठीक है। अब उनका कंजम्पशन कम हो गया तो वो स्टील खरीदेंगे ही नहीं, क्यों खरीदेंगे फालतू में, है ना। इस चक्कर में यहाँ पे हमारा एक्सपोर्ट अप्रैल से लेकर दिसंबर 2022 के बीच में आधा हो चुका है, वो बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर सरकारी डेटा ने बताया है। तो कहीं ना कहीं जो स्टील इंडस्ट्री है वो न्यूज़ में, मैं थोड़ा सा आपको अलग से डेटा प्रोवाइड करवा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, UPSC पहले सवाल पूछ चुका है यहाँ से, इस वजह से यहाँ पर मैं आपको अलग से ये डिस्कस करके दे रहा हूँ, ठीक है ना। इसको नोट्स में से डाउनलोड कर लेना। जब हम बात करते हैं स्टील इंडस्ट्री की ना, तो पहले हम प्रोडक्शन समझेंगे। तो इंडिया जो है दुनिया में सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कच्चे स्टील का। कच्चे स्टील के प्रोडक्शन के मामले में भारत दूसरे नंबर पर आता है। हम लोग लगभग साल 2021-22 में 120 मिलियन टन्स के आसपास कच्चे स्टील को प्रोड्यूस कर चुके हैं। यह हमारा एक खुद का रिकॉर्ड है। रिजर्व्स की बात करें तो हमारे देश में कई सारे राज्यों के अंदर स्टील के भंडार देखने को मिलेंगे। कहाँ कहाँ पर? ओडिशा, झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, उसके बाद में आंध्र प्रदेश का नदर्न रीजन्स। यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्टील का प्रोडक्शन किया जाता है। और यहीं पर सबसे बड़े बड़े आप कह सकते हो भारत में अगर हम बात करें स्टील प्रोड्यूसिंग सेंटर्स कहाँ कहाँ पर हैं, तो छत्तीसगढ़ के भिलाई में यहाँ पर एक सबसे बड़ा स्टील प्रोड्यूसिंग सेंटर है जहाँ पर स्टील का प्रोडक्शन किया जाता है। फिर वेस्ट बंगाल के अंदर दुर्गापुर में, वेस्ट बंगाल में बर्नपुर में, देन यहाँ पे झारखंड जमशेदपुर, ओडिशा के अंदर राउरकेला में और झारखंड के अंदर बोकारो में, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर कुछ अलग अलग एरियाज देखने को मिलेंगे। ओडिशा राउरकेला, अभी ओडिशा का जो राउरकेला है ना, ये भी न्यूज़ में भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको पता है जो हॉकी का वर्ल्ड कप है वो होने वाला है एक स्टेडियम के अंदर में, हॉकी स्टेडियम है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो यहाँ यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, स्टील सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता है। कंजम्पशन की बात करें तो इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है फिनिश्ड स्टील का। भारत दूसरे नंबर पर आते हैं। हम लोग प्रोडक्शन भी सबसे ज़्यादा करते हैं, प्रोडक्शन के मामले में भी हम लोग सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं और कंजम्पशन के मामले में भी हम लोग सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है जो कि सबसे ज़्यादा स्टील का इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। इससे पहले हमारे ऊपर आता है चाइना, चाइना भी सबसे ज़्यादा स्टील का यहाँ पर इस्तेमाल करता है। ये सारी बातें किसने बताई हैं, तो ये बेसिकली वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको डेटा दिया गया है। जब स्टील को बनाते हैं ना तो इसमें से कई सारा पोल्यूशन निकलता है। ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है स्टील इंडस्ट्री की। कौन सा पोल्यूशन निकलता है, तो carbon monoxide, carbon dioxide, oxides of sulphur, oxides of nitrogen, PM two point five, waste water, hazardous waste, solid waste, ये सारी चीज़ें यहाँ पर स्टील को बनाते हुए निकलती हैं। ये बात यहाँ पर बताई जा रही है, ठीक है, जो कि स्टील इंडस्ट्री के लिए कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लमेटिक वाली चीज़ जो है ये बन जाती है।
बाकी आप देखोगे तो UPSC ने साल 2014 में इसी प्रकार से एक क्वेश्चन पूछ लिया था। क्वेश्चन यहाँ पर क्या था, which of the following are some important pollutants release by steel industry in India. जो स्टील इंडस्ट्री है भारत की, इससे कौन कौन से इंपॉर्टेंट पोल्यूटेंट्स निकल कर आते हैं, ये आपसे पूछा गया था। ऑप्शन में दिया गया है oxide of sulphur, oxide of nitrogen, carbon monoxide, carbon dioxide, क्या क्या देखने को मिलता है इसमें से बताओ कौन सा ऑप्शन सही है। तो आपको चारों के चारों देखने को मिलेंगे, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया इसमें से कौन कौन से वेस्ट निकलते हैं, तो चारों ही के बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number D, one two three and four, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो ऐसे सवाल यहाँ पर बन जाते हैं, इस वजह से मैंने आपको थोड़ा सा डिटेल से स्टील इंडस्ट्री को पढ़ाया। अगला अगला आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है इन्फ्लेशन के बारे में। अगेन यहाँ पर कुछ पढ़ने की इतनी आवश्यकता है नहीं, बस खाली मैं आपको जो बता रहा हूँ इतना सुनना। जो आरबीआई के यहाँ पे हमारे गवर्नर हैं शक्तिकांता दास जी, इन्होंने यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया है। इन्होंने ये बोला है कि देखो अब की बार हमारे लिए टारगेट यही है कि बस हम इन्फ्लेशन से लड़ें, लगातार महंगाई से लड़ें, ये हमारे लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। और साउथ एशियन नेशंस के लिए सबसे बड़ी प्रायोरिटी कि महंगाई से लड़ा जाए, क्योंकि महंगाई जो है अपने आप में एक उच्च स्तर पर पहुँच चुकी है, ठीक है। इंडिया के अंदर में आप देखो, आप देख पाओगे पिछले कुछ समय से जो महंगाई है वो सात परसेंट के ऊपर चल रही थी, सात परसेंट को यहाँ पर क्रॉस करके चल रही थी, जबकि हमारा टारगेट रहता है महंगाई को कंट्रोल करने का वो फोर प्लस माइनस टू का रहता है, यानी कि मैक्सिमम जो महंगाई है वो छः परसेंट के आसपास होनी चाहिए, कम से कम दो परसेंट के आसपास होनी चाहिए। लेकिन पिछले कुछ समय से जो हमारा बेसिकली हमने जो एक लिमिट सेट कर रखी है ना, उस लिमिट से भी ज़्यादा महंगाई चल रही है, ठीक है। तो हमारा टारगेट इस साल यही है कि हम इस महंगाई को टेम करें, इस महंगाई को यहाँ पर टैकल करें। ये बात हमारे जो आरबीआई के गवर्नर है वो यहाँ पर मेंशन करते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब बस खाली आपसे यहाँ पर एक छोटा सा सवाल है। वैसे तो मैंने आपको इन्फ्लेशन के बारे में पढ़ा रखा है। इन्फ्लेशन क्या है? इन्फ्लेशन मतलब होता है rise in the price of goods and services, यानी कि जो भी हमारे गुड्स एंड सर्विसेज है इनके दाम जो बढ़ जाते हैं वो बेसिकली इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई कहलाता है। लेकिन आपको पता है इन्फ्लेशन के अंदर भी एक रिटेल इन्फ्लेशन होता है और साथ ही साथ में एक होलसेल इन्फ्लेशन होता है। अच्छा, आपको याद होगा कि मैंने कितनी बार पढ़ा रखा है, मतलब कम कम से कम तो यहाँ पर सौ डेढ़ सौ बार पढ़ा रखा होगा पिछले कुछ समय पर, क्योंकि लगातार ये न्यूज़ में रहता है। अब आज आपको फिर से बताना है, जिन्होंने बता रखा है पहले उनको भी बताना है, क्योंकि कई बार मैंने सवाल आपसे पूछा भी है। रिटेल इन्फ्लेशन और साथ ही साथ में होलसेल इन्फ्लेशन, इन दोनों ही प्रकार की महंगाइयों में क्या फ़र्क पड़ता है, क्या फ़र्क आपको देखने को मिलता है? रिटेल इन्फ्लेशन यहाँ पर कौन लेकर आता है, होलसेल इन्फ्लेशन कौन लेकर आता है, ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बता दो। इसको लेकर UPSC पहले सवाल पूछ चुका है। आपको पता होगा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर में ये जो इंडेक्स है कौन रिलीज करता है, सवाल आया है ना, है ना, लेबर ब्यूरो जिसका आंसर था, मुझे याद है। तो ये यहाँ पर आपको दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो बताना है, ठीक है। सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के बीच में क्या डिफरेंस होता है, फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो। आगे आते हैं।
नाउ आते हैं Editorial सेक्शन पर। देखो आपको पता होगा पिछले कुछ दिनों से हम सारे सारे Editorial डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि एडिटोरियल सारे सारे इंपॉर्टेंट आ रहे थे, बट आज जो Editorial है यहाँ पर कोई भी खास नहीं है, कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है। और सैटरडे वैसे ही था तो सैटरडे में ऑलरेडी Editorial कम आते हैं, दूसरे पेज पर कोई आर्टिकल नहीं होता है, इस वजह से दूसरा पेज खाली था। तो इस वजह से यहाँ पर आज का Editorial सेक्शन हमारे लिए बकवास है। आप यहाँ पर इसको स्किप कर सकते हो, आपको यहाँ पर कोई पढ़ने की आवश्यकता इतनी नहीं है, आपको कहीं पर भी कोई भी चीज़ें हेल्प नहीं करने वाली। मैं पढ़ चुका हूँ तो इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको यहाँ पर टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। बाकी आपको पता होगा हम लोग Editorial Discussion से पहले वैसे तो एक मेंस का क्वेश्चन लेते हैं, तो आज Editorial Discussion है नहीं तो मेंस का क्वेश्चन लेंगे और मेंस का क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करना है। क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग है। कल मैंने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहाँ पे मैंने आपको बताया था जो यूजीसी है वो कुछ गाइडलाइंस लेकर आई है। उस गाइडलाइन में क्या होगा कि जो बाहर की कैंपस है, यानी कि विदेश के जो भी यूनिवर्सिटी के कैंपसेस हैं, वो यहाँ पर अपना कैंपस इंडिया के अंदर लगा सकते हैं। यानी कि जो अलग अलग फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, अलग अलग देशों की यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो अपना कैंपस सेटअप कर सकती हैं भारत के अंदर। कल मैंने आपको बताया था यूजीसी इसको लेकर गाइडलाइंस लेकर आ रहा है। तो उसी के बेसिस पर यहाँ पर आपसे एक छोटा सा सवाल पूछा गया है। सवाल यहाँ पर यह है कि जो फॉरेन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की एंट्री है, अगर मान लो बाहर का एजुकेशन कैंपस भारत में लगता है तो इसकी जो ये एंट्री होगी तो ये कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव करेगा। क्वालिटी है हायर और टेक्निकल एजुकेशन की, वो इम्प्रूव करेगा। आप इससे क्या समझते हो इस स्टेटमेंट से, ये आपको यहाँ पर बताना है, क्रिटिकली एनालाइज करना है, ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना है। हिंदी में मैं यहाँ पर एक बार पढ़ देता हूँ। जो विदेशी शिक्षण संस्थानों के प्रवेश से देश में उच्च और तकनीकी शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद मिलेगी। आप इससे क्या समझते हैं, इसका विश्लेषण करें, ठीक है। डिटेल्स यहाँ पर इसके बारे में बताएं, क्या मदद मिलेगी वाकई में, मिलेगी तो किस प्रकार की मदद मिलेगी, या नहीं मिलेगी तो किस प्रकार की नहीं मिलेगी, क्या चैलेंजेस हो सकते हैं, क्या फ़ायदे हो सकते हैं, ये आपने यहाँ पर इस पर्टिकुलर आंसर में लिखना है। और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing full form लिखना, आपको मेरा चैनल मिलेगा। लगभग फोर्टी फोर थाउजेंड से ज़्यादा वहाँ पर लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में वहाँ पर पर्सनली जुड़ सकते हो, ठीक है ना। पर्सनली क्या, सभी लोगों के साथ में जुड़ सकते हो और जुड़ने के बाद में अपने आंसर्स को सेंड कर सकते हो। और आंसर्स को सेंड करने के साथ साथ यहाँ पर एक छोटा सा काम आप सभी लोगों ने करना है। एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। आप सभी लोगों को क्या करना है, दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। तो आप क्या करोगे, अगर दो आंसर्स रिव्यू करते हो तो इतनी बड़ी बात है भी नहीं, तो इसमें आपको भी ढेर सारे फायदे मिलेंगे और सामने वाले को भी ढेर सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। आपके पास में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जो आप नोट्स में इंक्लूड कर पाओगे। सामने वाले के अगर आंसर में कोई मिस्टेक होती है तो आप उन मिस्टेक को यहाँ पर बता ही पाओगे कि यहाँ यहाँ पर आपको एक सुधार की आवश्यकता है। I hope आपको यहाँ पर इस चीज़ के रिगार्डिंग भी एक क्लैरिटी मिल चुकी है। तो ये हमारा पूरा का पूरा आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस था। तो यहाँ पे कोई आर्टिकल जो है Editorial खास नहीं था तो उसको आप स्किप कर सकते हो और जो भी आर्टिकल था हमने कवर कर लिया है। लास्ट एक और छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर ये वाला, ये बेसिकली कॉफ़ी को लेकर बात करता है। वैसे मैंने कॉफ़ी इंडस्ट्री के बारे में कई बार पढ़ा रखा है, आपको याद होगा। तो वैसे यहाँ पर क्या है पढ़ने लायक, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जो कॉफ़ी फार्मर्स हैं केरला के अंदर में, केरला के अंदर में जो कॉफ़ी फार्मर्स आपको देखने को मिलेंगे उनको काफ़ी सारा बेनिफिट मिला है ऑर्गेनिक फार्मिंग का, ठीक है। अब ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है कि कॉफ़ी के कुछ ऐसे यहाँ पर प्रोड्यूसर्स आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने कॉफ़ी को उगाते वक्त कोई भी केमिकल, कोई भी पेस्टिसाइड का इस्तेमाल नहीं किया है, कोई भी कीटनाशक, कोई भी केमिकल का यहाँ पर यूज़ नहीं किया है और उससे यहाँ पर इन्होंने जो है कॉफ़ी का प्रोडक्शन किया और इनकी कॉफ़ी एक्सपोर्ट करी गई यूएस के अंदर में, यूके के अंदर में, जर्मनी में, और वहाँ पे काफ़ी पसंद भी आई है। तो कॉफ़ी फार्मर्स जो ऑर्गेनिक फार्मिंग वाले हैं ना, ये पहले के मुताबिक अब यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं। पहले यहाँ पर इनको क्या रेट मिला करता था, पच्चीस रुपये पर केजी के हिसाब से, पच्चीस रुपये पर किलो जो कॉफ़ी बीन्स हैं यहाँ पर ये रेट इनको मिला करता था। फिर पैंतीस रुपये किलो मिलने लगा, फिर अभी इस साल यहाँ पर पचास रुपये पर केजी के हिसाब से यहाँ पर इनको रेट मिला है, वो बात यहाँ पे बोली जा रही है। तो खासकर ये कौन से कॉफ़ी के फार्मर्स की बात की जा रही है, केरला के। केरला के अंदर में इदुक्की डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर एक वैली है कि उसका नाम क्या है, अंचुनाड वैली, ठीक है, ये ध्यान रखना, अंचुनाड वैली। ये आपसे क्वेश्चन बन सकता है। अंचुनाड वैली कहाँ पर है, केरला के इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पे जो कॉफ़ी है इसकी ऑर्गेनिक फार्मिंग की गई और उस ऑर्गेनिक फार्मिंग का एक अच्छा परिणाम यहाँ पर फार्मर्स को मिला है। उनको बेसिकली एक अच्छा रेट मिला है पहले के कंपैरिजन में। पहले जो पच्चीस पैंतीस रुपये मिला करता था वो अब की बार यहाँ पर पचास रुपये के अंदर बदल चुका है, ठीक है। I hope आपको ये बात क्लियर हो चुकी है, ठीक है, ये बात यहाँ बताई गई। बाकी अगर आप लोग कॉफ़ी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना चाहते हो तो वैसे तो मैंने काफ़ी बार पढ़ा रखा है, चलो एक छोटा सा रिवीजन मैं करवा देता हूँ फटाफट कि आखिरकार कॉफ़ी का स्टेटस भारत के अंदर क्या होता है। छोटा सा रिवीजन करेंगे, ध्यान से यहाँ पर इसको सुनना, फिर वीडियो को अंत करेंगे। जब बात करते हैं कॉफ़ी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ के बारे में तो भारत के अंदर, सॉरी, दुनिया भर में टॉप ऐसे दस देश देखने को मिलते हैं, उसमें भारत कहीं ना कहीं टॉप लीडिंग कंट्री के अंदर में आता है। इंडिया में टॉप दो प्रकार की कॉफ़ीज़ ग्रो की जाती हैं, एक होती है अरेबिका और एक होती है रोबस्टा। ये दो प्रकार की कॉफ़ीज़ होती हैं, यहाँ पर ध्यान में रखना, ठीक है ना। अरेबिका की ज़्यादा वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगी रोबस्टा से, ठीक है ना, क्योंकि अरेबिका का जो फ्लेवर है वो थोड़ा सा ज़्यादा स्वीट और अच्छा फ्लेवर होता है। बाकी क्लाइमेटिक कंडीशंस की बात करें तो कॉफ़ी को ग्रो करने के लिए थोड़ा सा गर्म क्लाइमेट चाहिए होता है, लगभग 15 डिग्री सेल्सियस से लेकर 18 डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर हम लोग को चाहिए होता है। भारत में कॉफ़ी सबसे ज़्यादा सदर्न पार्ट में ग्रो की जाती है, आपको पता होगा, यानी कि इंडिया का निचला हिस्सा जो है यहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रो किया जाता है। कर्नाटका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, दुनिया भर में जितना भी कॉफ़ी का उत्पादन होता है उसका सत्तर परसेंट उत्पादन केवल और केवल कर्नाटका से निकल कर आता है। प्रोड्यूसर स्टेट्स की बात करें तो जो कॉफ़ी है ये ज़्यादातर प्रोड्यूस किया जाता है कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और ओडिशा के अंदर में, ये भी बात ध्यान में रखनी है, ठीक है। बाकी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया जो है ना ये आठवां लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है कॉफ़ी का बाय दी वॉल्यूम. ये बेसिकली कभी सातवें नंबर पर आता है, कभी आठवें नंबर पर आता है, तो इस प्रकार से ये ऊपर नीचे होता रहता है। इस पूरे कॉफ़ी सेक्टर को हैंडल करने के लिए हमारे पास में एक बोर्ड है जिसको हम लोग बोलते हैं कॉफ़ी बोर्ड ऑफ इंडिया। तो जो कॉफ़ी बोर्ड है ये बेसिकली एक स्टैचुरी ऑर्गेनाइजेशन है, एक पर्टिकुलर एक्ट के तहत इसको बनाया गया है। उस एक्ट का नाम है कॉफ़ी एक्ट 1942। इस एक्ट के तहत यहाँ पर इस बोर्ड को बनाया गया। इसका काम है हमारे पूरे कॉफ़ी सेक्टर को हैंडल करना। इस बोर्ड के अंदर में टोटल 33 मेंबर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, एक चेयरपर्सन भी यहाँ पर होते हैं। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु के अंदर में है, ये बात भी ध्यान में रखनी है, ठीक है। इसका रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है, वो कहाँ पर है, कर्नाटका के अंदर में।
ठीक है, UPSC ने एक हेडक्वार्टर को लेकर सवाल पूछा था। ये सवाल मैं आपको कई बार दिखा चुका हूँ, याद होगा है ना, कि यहाँ पर आपको अलग अलग बोर्ड दिए गए हैं और अलग अलग यहाँ पर बेसिकली हेडक्वार्टर दिए गए हैं और मैचिंग करनी है। जैसे कॉफ़ी बोर्ड का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, बेंगलुरु में, तो पहला मैचिंग जो है बिल्कुल सेम हुआ हुआ है। रबड़ बोर्ड का हेडक्वार्टर आपको यहाँ पर बेसिकली कोतिया में देखने को मिलेगा, तो इसकी मैचिंग यहाँ पर बी का थ्री हो जाएगा, है ना। फिर उसके बाद में टोबैको का गुंटूर हो जाएगा, फिर उसके बाद में टी बोर्ड का कोलकाता हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैचिंग करके आपको ये आंसर देना था। ये 2008 का प्रश्न था। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो मैंने एक छोटा सा रिवीजन करवा दिया। वैसे मैं इस आर्टिकल को स्किप करना चाह रहा था क्योंकि अभी दो दिन पहले डिस्कस किया है, लेकिन मैंने सोचा रिवीजन करवा दिया जाए, तो कोई बात नहीं, रिपीट हो रहा है आर्टिकल, लेकिन रिविजन तो होना है, है ना। रिविजन हो जाएगा तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाकी हम लोग बात करेंगे अपने प्रीलिम्स के सवाल की। तो इंडियन डेजर्ट नेशनल पार्क को लेकर आपसे तीन सवाल, तीन स्टेटमेंट दिए गए थे। पूछा गया था कि तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। इसका सही उत्तर है option number C, one and three. तो वन एंड थ्री यहाँ पर देखने को मिलेगा, यानी कि इंडियन डेजर्ट नेशनल पार्क बिल्कुल दो डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है। और ये दूसरा स्टेट सॉरी तीसरा स्टेटमेंट बोलता है कि बिल्कुल ये एक नेचुरल हैबिटेट है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यहाँ पर बड़ी कगार में पाई जाती हैं, इस वजह से यहाँ पर तीसरा स्टेटमेंट भी हमारा सही हो जाता है। तो one and three is the correct answer. तो ये था आज का हमारा ओवरऑल डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आ चुका होगा। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।